हेलो गाइस आज आपका स्वागत है मेरी कोरेक नहीं वीडियो में आज हम निवो के साथ एक्सपेरिमेंट करेंगे हम पहला एक्सपेरिमेंट के लिए हमको दो ग्लास से यह उन ग्लासिस में हम पहले आप और दालेंगे या फिर आप एप लॉटर भी उसकर सकते हैं कर दो नुगे दिशी को बहर देंगे से और चाइँ म 노래 इसको बहर दिया है अब मैं एक लास में थोड़ा साना मसम डालों ठोछ नमक नीचे जغिर गया अलब कुछ नी तोड़ा सावर नमक डाल दूँगा इसको अची तरीके से भोल दूँगा अब मैंने नमक को अची तरीके से पानी के अंदर गोल दिया अब मैं पहले जो नॉर्मल पानी उसके इंदर नीपू डालूँगा अब मैं जिस पानी में नमक डोला है उसके अंदर नीम्बू डालूँगा आप देख सकते हैं कि जो नॉर्मल पानी है उसके अंदर नीम्बू नीचे है और जिसके अंदर मैंने नमक डाला है वो नीम्बू पर आ गया यह इसकी वर्फी से हुआ है क्योंकि जिसमें मैंने नमक डाला उस पानी की डैंसीटी जादा हो होगी ऌिल्भू से उसकी देंसिटी जादा होगी जिससे नियम्बू पर फ्लोट कर रहा है और नौरौन पानी में सब्सक्राइब ऑर ज़ादा ती इसले निमो नीचे चला गए चले अगले अगले एकस्पेडिमेंट के लिए मैंने दो प्लेट लीикомar की प्लेट अग्जिस को ऑपर मैंने और यह जिनक की प्लेट है आपके ओपर एक वायर अटाइच किये, जिंक मैंने एक बैटरी से निकाल ला है, आप भी बैटरी से निकाल सकते हो, और कॉपर की प्लेट आपको किसी वायर की शॉप से मिल जाएगी, अब मैं इन दोनों प्लेट को इसमें इसराइट कर देता हूँ, निमबू ञबहा हाड है, इसलिए पहले मैं एक नाइफ से इसको ठोड़ा कट कर दुँगा, फिर इसके अंदर छींक की प्लेट डाल दूगा, इसमें एक छींक कի बैट डाल दी, अब मैं इधर कॉपर की प्लेट डालूँगा, मैंने copper की plate डाल दिया अब मैं एक multimeter इधर रख देता हूँ on करके और इसको DC में set कर देता हूँ अब जो हमने दो plates लगाई है इधर इधर जो plate है जो zinc है हमको minus charge देगी और जो copper है वो हमको plus charge देगा चले चेक कर लेते हैं कितनी voltage इसमें सारी है इसको इसके साथ connect कर देता हूँ और इसको इसको साथ connect कर देता हूँ जैसा कि आप देख सकते हैं इसके अंदर यह यह निम्बू हमें 9.75 voltage दे रहे है जिसे यह proof हो जाता है जो हम निम्बू के अंदर acid होता है वो energy दे सकता है अगर हमको इससे जादा energy निकालने है तो हमको निम्बू हम सीरीज में connect कर सेथे जादा energy निकालने के लिए अगर आपको इस वीडियो पसंद आया है तो like और subscribe कर देना ऐसी अगली और वीडियो के लिए thank you तो